माउस तो आपने काफ़ी तरीके के देखे होंगे, लेकिन आज मेरे पास जो माउस है वो आपने कहीं पे भी नहीं देखा होगा। ये मेरे पास एक nothing का माउस आ गया है। अगर आप सोच रहे हैं कि nothing ने माउस कब निकाला, तो देखते हैं यहाँ पे किस तरीके का माइक्रोफोन आपको, किस तरीके का माउस आपको यहाँ पे मिलता है। तो ये है ज़ेब्रॉनिक्स का माउस। और पे देख लेते हैं किस तरीके का देखने को मिलता है। खोल लेते हैं। खोलते हैं यहाँ पे सबसे पहले माउस देखने को मिलता है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा है यार इसको देखने में। और सबसे पहले बता दूं, ये एक wireless mouse है। देख सकते हैं इस माउस का जो लुक है वो कितना ज़्यादा यूनिक है। इसका नाम है ZEBRONICS-Clear Wireless Mouse। यहाँ पे काफ़ी हद तक nothing से इंस्पायर्ड है। यहाँ पे nothing के ईयरबड्स आपको पता होगा, यहाँ पे पूरा ट्रांसपेरेंट आया था, कुछ उसी तरीके से आपको यहाँ पे ये वाला जो है माउस देखने को मिलता है। देख सकते हैं किस तरीके का लुक है यहाँ पे इसका, पूरी तरीके से यहाँ पे ट्रांसपेरेंट है। तो अंदर का जो आपका पूरा बोर्ड है वो आपको पूरा तरीके से देखने को मिलता है। देख सकते हैं आपका जो पूरा अंदर का बोर्ड है, जो आपका माउस का कंट्रोलर है, वो पूरे तरीके से आपको देखने को मिलता है। ये जो माउस है ये एक wireless mouse है, तो आपको यहाँ पे एक बैटरी लगाना पड़ेगा। वैसे हालांकि यहाँ पे बैटरी बॉक्स के अंदर नहीं दिया गया है। तो माउस हमारा ऑन हो चुका है, मैंने यहाँ पे बैटरी लगा लिया है। लेकिन यहाँ पे इस माउस में जो है मुझे सबसे पहली जो कमी है वो दिख गई है। इसमें एक बहुत ही छोटा सा जो है यहाँ पे आपको एक स्विच मिलता है जो कि बहुत ही छोटा है, इतना छोटा है कि यहाँ पे आपको ये दिखेगा भी नहीं, और इसको ऑन एंड ऑफ करने में भी काफ़ी ज़्यादा मशक्क़त लगती है। इसमें आपको तीन बटन दिया गया है। सबसे पहले ऑन करने का बटन है, तो इसे ऑन कर लेते हैं। ऑन करते ही यहाँ पे जो इसका ऑप्टिकल सेंसर है वो यहाँ पे ऑन हो जाता है। लेकिन जैसे आप इसे और एक बार ऊपर लेके जाते हैं तो इसका यहाँ पे एक लाइट दिया गया है व्हाइट कलर का, वो भी यहाँ पे ऑन हो जाता है। अब पता नहीं ये लाइट यहाँ पे क्यों दिया गया है। हालांकि ये लाइट को ऑन करने के बाद ये माउस उतना कुछ खास नहीं दिखता है, तो लाइट को यहाँ पे ऑफ ही रखते हैं। लाइट ऑफ करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं माउस कितना ज़्यादा बढ़िया लगता है देखने में। चार सौ रुपये के हिसाब से काफ़ी सही transparent mouse है ये। तो इसके बटन्स की बात करूँ तो यहाँ पे आपको तीन बटन देखने को मिलता है। सबसे पहले है लेफ्ट क्लिक, उसके बाद है राइट क्लिक, और सबसे बढ़िया बात मुझे इसकी ये लगी है कि ये यहाँ पे साइलेंट क्लिक के साथ आते हैं। आपको कोई भी क्लिक का आवाज़ यहाँ पे सुनाई नहीं देगा। आपको मैं अगर सुनाना चाहूँ तो यहाँ पे सुन सकते हैं, किसी भी तरीके का क्लिक का आवाज़ यहाँ पे आपको सुनने को नहीं मिलेगा। तो ये एक साइलेंट माउस है जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा। लेकिन यहाँ पे इसका जो ये स्क्रॉल व्हील वाला बटन है उसमें से आवाज़ आता है, बहुत ही हल्का सा आवाज़ है लेकिन आवाज़ आता है। और इस स्क्रॉल व्हील का जो बटन है उसको क्लिक करने से आपका यहाँ पे डीपीआई चेंज होगा। इसमें आपको तीन डीपीआई ऑप्शन मिलता है, 600, 800 और 1200, 1200 तक आपको इसमें मैक्सिमम डीपीआई मिलता है। काफ़ी अच्छा माउस है, चार सौ रुपये के, साढ़े चार सौ रुपये के हिसाब से 1200 डीपीआई काफ़ी बड़ी बात है। लेकिन इसकी जो लेटेंसी है वो मुझे थोड़ी सी ज़्यादा लगी है। 2.4 पॉइंट का आपको एक डोंगल मिलता है जिसको मैंने कनेक्ट कर लिया है अपने लैपटॉप के साथ। लुक्स तो यहाँ पे अच्छा है ही, लेकिन इसका परफॉर्मेंस इसके प्राइस के हिसाब से काफ़ी सही लगा मुझे। स्क्रोलिंग वगैरह भी बहुत ही ज़्यादा फास्ट है, बहुत ही ज़्यादा स्मूथ है, कोई भी दिक्कत मुझे यहाँ पे नहीं आई इसके स्क्रोलिंग के साथ। लेकिन यार यहाँ पे एक चीज़ मुझे थोड़ी सी ख़राब लगी है कि यहाँ पे इसका जो नीचे वाला भाग है ना, उसका जो ये प्लास्टिक क्वालिटी है वो उतना अच्छा नहीं है। ऊपर वाले भाग का प्लास्टिक क्वालिटी काफ़ी अच्छा है, लेकिन नीचे वाले भाग का जो है प्लास्टिक क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है। लेकिन ओवरऑल ये वाला माउस आपको मैं रिकमेंड कर सकता हूँ। नॉर्मल यूज़ के लिए, गेमिंग वगैरह के लिए उतना रिकमेंडेड नहीं रहेगा। नॉर्मल अगर आपको यूज़ करना है ऑफिस वगैरह के लिए या फिर अपने सेटअप में आपको कुछ कूल चीज़ें रखनी है तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी तगड़ा माउस है, दिखता भी काफ़ी बढ़िया है और यूज़ में भी काफ़ी सही आता है ये। और अगर बैटरी की बात करूँ तो यहाँ पे मैंने नॉर्मल जो ड्यूरासेल का बैटरी है वो लगा लिया है। मुझे लगता है इसका जो बैटरी बैकअप है वो ऑलमोस्ट एक दो महीने तक आ सकता है। अगर आप इसे लो डीपीआई पे यूज़ करते हैं 600, 800, तो शायद और भी अच्छी बैटरी बैकअप आपको मिल सकती है। डिपेंड करता है कि आप यहाँ पे किस क्वालिटी का सेल यूज़ करते हैं इस माउस के साथ। और यहाँ पे इसकी प्राइसिंग बता दूँ आपको तो ये आप देख सकते हैं, ये माउस मुझे पड़ा है फोर हंड्रेड एंड फोर्टी वन रुपीज़ का। काफ़ी बढ़िया माउस है उसके हिसाब से। यहाँ तो ओवरऑल इतना था इस वीडियो में। अगर आपको ये माउस खरीदना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। बाकी लुक्स में काफ़ी अच्छा है, परफॉर्मेंस में भी काफ़ी अच्छा है, डेफिनेटली एक वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट निकल करके आता है। ओवरऑल इतना था इस वीडियो में। आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।